हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे इस YouTube channel my help Shivam में। दोस्तों, छत्रपति साहू जी महाराज यूनिवर्सिटी, अगर आपने डिग्री के लिए अप्लाई किया था, डिग्री के लिए अप्लाई आप कर चुके हैं, लेकिन आपको काफ़ी दिन हो चुके हैं, आपकी डिग्री आपके घर तक अभी तक नहीं पहुंची है, तो डिग्री का स्टेटस कैसे चेक करें फ़ोन से, पूरी जानकारी आपको बताऊंगा। डिग्री स्टेटस कैसे चेक करना है आपको फ़ोन से, Kanpur University degree status कैसे आप चेक कर सकते हैं कि अभी हमारी जो डिग्री है कहाँ पर पहुंची है, कितने दिन में हमारे पास आ जाएगी, आपकी डिग्री कहां पहुंची है कहां नहीं पहुंची है, अभी तुरंत आप अपने मोबाइल फ़ोन से चेक कर पाएंगे। तो पूरी जानकारी इस वीडियो में बताऊंगा। चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना। तो चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर। देख सकते हैं यहाँ पर आपको मैं ये पूरा प्रोसेस जो है अपने मोबाइल के माध्यम से ही बताऊंगा, क्योंकि सभी के पास स्मार्टफोन है तो ये काम आप अपने स्मार्टफोन से ही कर सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं अभी मैंने एक स्टूडेंट का यहाँ पर नंबर डाल के यहाँ पर सर्च किया हूँ तो उसकी पूरी डिटेल यहाँ पर आ चुकी है। आप देख सकते हैं बुकेट एट यानी कि कब इसको बुक किया था, यहाँ पर इस स्टूडेंट ने कब इसको बुक किया था, यहाँ पर देख सकते हैं दो सात दो हज़ार बाईस को इसको बुक किया गया था। और डिलीवर्ड लोकेशन यहाँ पर दिखा रहे जो आपका एरिया है, उसके बाद यहाँ पर डिलीवरी कब होगा तो पाँच सात दो हज़ार बाईस को यहाँ पर डिलीवरी डेट दिखा रही है। तो इस तरीके से यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरी डिटेल उसकी आ चुकी है, कहाँ पर पहुँचा है, कहाँ पर अभी है, कितने दिन में आपके पोस्ट ऑफिस में आ जाएगा, पूरी डिटेल यहाँ पर है। तो आपको यहाँ पर बैक आ जाना है। बैक आने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर यहाँ पर सेकंड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना और यहाँ से आप अपना नंबर डाल के और कैप्चर फिल करके आप इसकी पूरी जानकारी ले सकते हैं। तो आप ये कैसे करेंगे इसके बारे में फुल डिटेल में आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर बैक आ जाना है। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको पूरा यहाँ पर बैक आ जाना है। उसके बाद आपको यहाँ पर ओपन करना है। यहाँ पर आपको क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है, जो Kanpur University यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है, Kanpur University C S J M U dot A C dot in आपको सर्च कर लेना है, जहाँ से आपने डिग्री के लिए अप्लाई किया था। उसके बाद यहाँ पर ये वेबसाइट ओपन हो जाएगी। तो उसके बाद यहाँ पर आपको ऊपर थ्री लाइन का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पर आप देख लेना थ्री लाइन का ऑप्शन मिलेगा। तो आपको सिंपली थ्री लाइन वाले ऑप्शन पर यहाँ पर इसको कट कर देना है। कट करने के बाद आपको थ्री लाइन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना। उसके बाद यहाँ पर आपको स्टूडेंट सर्विसेज के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप स्टूडेंट सर्विसेज के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, नीचे आपको इम्पोर्टेंट लिंक का ऑप्शन मिलेगा। तो आपको इम्पोर्टेंट लिंक के नीचे आपको डिग्री डिस्पैच डिटेल के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है, फर्स्ट वाले ऑप्शन पर। तो जैसे आप डिग्री डिस्पैच डिटेल के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं, ये थोड़ा सा लोडिंग लेगा। उसके बाद यहाँ पर पूरी डिटेल आ जाएगी कि आपने अपनी डिग्री के लिए कब अप्लाई किया था, उसकी डेट आपको यहाँ पर सर्च कर लेनी, यहाँ पर ढूंढ लेनी है कि आपने अपनी डिग्री कब कौन सी डेट में कौन से वर्ष में आप अपने डिग्री को अप्लाई किया था। तो यहाँ पर बहुत सारे देख सकते हैं दो हज़ार बीस में बहुत सारी डिग्री अप्लाई हो चुकी हैं। तो जैसे आपकी कोई भी पुरानी है कहीं भी है तो आप उसको डिग्री की डिटेल यहाँ पर सर्च करेंगे। जैसे कि मैंने यहाँ पर चौदह छः दो हज़ार बाईस को डिग्री के लिए अप्लाई किया था। तो यहाँ पर हम इसको डिग्री डिस्पैचेड के ऑप्शन पर आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करेंगे तो एक पी डी एफ आपके सामने डाउनलोड हो जा होकर आ जाएगी। तो इसको ओपन हो जाने देते हैं। इसको ओपन होने के बाद दोस्तों आपको ध्यान से देखना है, तभी आपको पूरा समझ में आएगा आपको करना क्या है। तो यहाँ पर आपको ये पी डी एफ पूरा आ चुका है, तो इसमें पूरी डिटेल आपको यहाँ पर दी हुई है, तो आप देख सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पर बार कोड दिया हुआ है जिसके ज़रिए आप चेक कर सकते हैं। उसके बाद सिटी दिया हुआ है, आप कौन से ज़िले से हैं। उसके बाद यहाँ पर पिन कोड दिया हुआ है, उसके बाद नेम दिया हुआ है, फादर्स नेम दिया हुआ है। तो आपको यहाँ पर सर्च करना है आपका नेम, यहाँ पर जहाँ कहीं भी आपका नेम हो, यहाँ पर बगल में आपको सबसे लास्ट में नेम दिख जाएगा। यहाँ पर जैसे यहाँ पर नेम वाला ऑप्शन आ जाता है निधि दीक्षित। तो यहाँ पर बहुत सारे नेम है। तो सबसे पहले जैसे कि यहाँ पर मैं चेक कर रहा हूँ ज्योति शुक्ला, तो यहाँ पर ज्योति शुक्ला है तो जस्ट इसके सामने आना है। यहाँ पर जो इसका बार कोड है यहाँ पर देख सकते हैं, इसका जो बार कोड यहाँ पर दिया हुआ है ये वाला ऑप्शन आपको इसको कॉपी कर लेना है। तो इसको मैं यहाँ से कॉपी वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, इसको यहाँ से कर लेंगे कॉपी, या आप इसको अपने कहीं पर भी नोट कर सकते हैं जो अभी चेक करने के टाइम में आपको आएगा। तो यहाँ का काम हो चुका है। अब आपको फिर से आना है अपने क्रोम ब्राउज़र पर और यहाँ पर फिर से आपको न्यू टैब को ओपन कर लेना है, क्रोम ब्राउज़र पर आना है। उसके बाद आपको फिर से यहाँ पर सर्च बार में आना है, यहाँ पर आपको सर्च करना है इंडिया पोस्ट। तो देख सकते हैं यहाँ पर आ चुका है। तो सिंपली आपको इंडिया पोस्ट टाइप करके आपको सर्च कर देना है। जैसे आप सर्च करेंगे उसके बाद आपको सेकेंड ऑप्शन मिलेगा ट्रेस। ये ट्रेस वाले ऑप्शन पर नीचे आपको क्लिक करना है एमेंट के ऑप्शन पर, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे मैं ट्रेस वाले ऑप्शन पर क्लिक किया हूँ ट्रैक, तो सॉरी दोस्तों वहाँ पर ट्रैक था, तो ट्रैक वाले ऑप्शन पर क्लिक किया हूँ जैसे, तो यहाँ पर ये ऑप्शन आ चुका है कि आप यहाँ पर वो नंबर जो आपने कॉपी किया था उसको यहाँ पर आपको पेस्ट कर देना है। तो यहाँ पर वो नंबर को आपको पेस्ट कर देना है, या आपने कहीं पर भी नोट करके रखा था तो उसको वहाँ पर आपको यहाँ पर टाइप कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने उस नंबर को वहाँ से कॉपी किया था तो इसको यहाँ पर मैंने पेस्ट कर दिया है। पेस्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक कैप्चर को फिल करना होता है, जो कि यहाँ पर आपका कैप्चर होगा, या आपको यहाँ पर जोड़ घटाना दिया होगा तो उसको माइनस करके लिखना होगा। तो जैसे यहाँ पर एक प्लस थ्री लिखा हुआ तो आपको यहाँ पर आंसर देना है इस बॉक्स में कि तीन प्लस एक कितना होता है। तो यहाँ पर चार होता है, तो चार मैंने यहाँ पर लिख दिया। उसके बाद सर्च के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। तो जैसे आप सर्च के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे देख सकते हैं उसकी पूरी डिटेल आ चुकी है कि ये सत्रह छः दो हज़ार बाईस को यहाँ पर इसकी मैंने बुकिंग की थी, इसका ऑर्डर किया था। उसके बाद यहाँ पर ये जो आने वाला है डिलीवरी यहाँ पर कंफर्मेशन ऑन को यहाँ पर बाईस छः दो हज़ार बाईस को यहाँ पर बता रहा है इसकी डिलीवरी। पूरी डिटेल यहाँ पर आ चुकी है, कहाँ कहाँ से ये आ चुका है, कहाँ पर ये आपको कितने टाइम में सब मिलेगा, पूरी डिटेल यहाँ पर आप देख सकते हैं आ चुके हैं। तो इस तरीके से आप अपना स्टेटस को चेक कर सकते हैं। तो आज के इस video में बस इतना ही दोस्तों। आपके मन में कोई भी सवाल जवाब है तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिखना मत भूलिएगा। और यहाँ पर आपको जो छोटा फ़ोन में दिखाई दे रहा है ये प्रॉब्लम है, अगर आप लोग को मैं डेस्कटॉप मोड में करके दिखाता तो शायद आपको समझ में नहीं आता, बोलोगे कि आप फ़ोन में ये नहीं हो रहा है, तो मैंने इसलिए फ़ोन में करके दिखाया है। बाकी कोई भी सवाल जवाब के लिए नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में है, मुझे Instagram पे मैसेज कर सकते हैं, वहाँ पर आपको मैं हर मैसेज का रिप्लाई देता हूँ। तो मिलते हैं किसी और video में, तब तक के लिए बाय बाय।